हेलो फ्रेंड्स वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल मैथ स्टेटी में पिछली वीडियो में हमने इंट्रोडक्शन दिया था है होल नम्मर्स का चैप्टर टू क्लास सिक्स इस वीडियो में हम कोश्चन एक्ससाइज 2.1 से स्टार्ट करेंगे कोश्चन को सौल करना चलिए शुरू करते हैं कोश्चन नमर बन से राइट थी नेक्स नेट्र लमबर और 1099 तो दिए कि हमें क्या पूला गया है कि हमें 10999 के बाद के नेक्स थी नम्मर लिखने है नेश्ट्र लबर मझला पॉस्ट्व नमबर नेच्ट मिंस आने वाला आने वाले के लिए प्ले प्लस करते हैं तो हम सबसे पहले पहला नेक्स नमबर निकालने के लिए क्या करेंगे तू टैन नाइंटी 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 नाइन इस इक प्लस कर देंगे प्लस करके हमें क्या मिलेगा 11,000 दूसरा नमर निकालने के लिए हम क्या करेंगे अब जो नेच्ट नमर आये था उसमें हम 1 प्लस कर देंगे कितना हो जाएगा यहाँ पर 0 की जगा 1 आ जाएगा, यह दो नमर हो गए है दो नेच्ट नमर हो गए है 10,999 के बाद के अब तीसरा नमर क्या होगा, जो इसके बाद आएगा 11,001 इसमें क्या होगा 11,001 इसमें भी एक 1 जोड देंगे 1 प्लस 1 कितना हो जाएगा, 2 तो यह 11,001,1002 तो 3 नेक्स नेच्ट नमर कौन से थे यह 3, 11,000, 11,001 11,002 तो चलेए, दूसरा कोशन देखते है राइट से 3 होल नमर ओकरिंग जस्ट इसमें बोला गया कि 10,001 से पहले की 3 नमर लिखने हमें अब पहले की 3 होल नमर अब यहाँ पर होल नमर नेच्ट नमर में कन्फ्यूज नहीं होना है, इन दोन में खाले इंतरिये अब क्या करेंगे, माइनस 1 के नहीं करेंगे, अब वरन को माइनस करेंगे माइनस 1 करके हमें, क्या मिल जाएगा 10,000 से पहले एक माइनस कर देंगे क्या हाँ जायाएक 009999 999 नंब09 करके दो कि यह मिलेगा 9999 में से भी 1 माइनस करेंगे कि तो अगैं कि मैं क्या मिलेगा 9998 यह हम ऐसा क्यों कर रहे हैं कि हमें बोलागा इसके हमें 3 निच्ट नमबर बताने से पहले गये तो इससे पहले rice यह आई है तो viens इसके इसी से हमें दूसरा नंबर मिलेगा कि इससे पहले क्या रहा होगा तो इससे पहले कि जो तीन नंबर थे वो क्या थे हमारे 10,000, 9,999, and 9,998 अब तीसरा क्वेश्चन एक ते हैं which is the smallest whole number introduction video हमने पढ़ा था कि whole number कहां से स्टार्ट होते हैं 0 से तो सबसे छोटा whole number क्या होगा 0 होगा अगर natural number की बात करें तो natural number सबसे छोटा कौन सा होगा 1 0 चौत्था कोजिन how many whole numbers are there between 32 and 53 अब इसमें हमें बताना है कि 32 और 53 की बीच में हैं कितने numbers हैं तो इसके दो तरी के या तो आप 33 से लेखे 52 तक के गिंती लेकिं वह जोर गिनके लेके कितने number होते हैं 33、34,35 से लेके 52 तक जागे आप गिन सकते हैं कितने हैं अगर आपको अगर यह method लंबा लगता तो आप ये भी कर सकते हैं अगर हमें किसी भी नमबर के बीच के नमबर निकालने हो जैसे सबसे पहला हम क्या करते हैं उन दोनों नमबरों को माइनस करते हैं जैसे सबोस हमें 53 और 32 के बीच के नमबर निकालने हैं तो हम इन दोनों को माइनस करेंगे इनको minus करके 21 मिला और उसके बाद एक minus और करना है 1 से तो हमें मिल जाएगा 20 तो ये एक तरीका है निकालने का कि कितने number किनी भी दो number के बीच में होते हैं तिन दोन के बीच में कितने numbers होंगे 20 numbers होंगे अगर example के लाप को मिदू कि अगर हमें बताना है 18 और 7 के बीच में कितने number होंगे तो हम इसमें भी क्या करेंगे 18 minus 7 कितना होता है 11 और इसमें minus 1 तो आप देख सकते हैं इन दोन के बीच में 10 numbers होंगे तो ये तरीका है अगर आपको ये सारी गिंती लिखने से बचना है कि सबसे पहले उनी दोनों number को minus किजिए उसके बाद 1 से minus किजिए जो आपका answer आएगा इसके मतलब उतने ही number इन दोनों number के बीच में आएगे अगर आपको ये चारों सवाल समझाए होंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक किजिए और चैनल को सब्सक्राइब करेगे मिरते हैं नेक्स वीडियो में धैंक यू